हेलो एवरीबॉडी, तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं vidya sameeksha kendra के बारे में, जो कि भारत सरकार की एक महत्वपूर्ण पहल है, जो शिक्षा के क्षेत्र में सुधार लाने के उद्देश्य से स्थापित की गई है। यह केंद्र शिक्षा से संबंधित डेटा का विश्लेषण और निगरानी करता है ताकि शैक्षिक नीतियों को अधिक प्रभावी और सटीक बनाया जा सके। vidya sameeksha kendra खासकर डिजिटल प्लेटफॉर्म का उपयोग करता है और शिक्षण, सीखने और परीक्षा परिणामों के साथ-साथ अन्य शैक्षिक पहलुओं पर डेटा कलेक्ट करता है। इस डेटा का विश्लेषण करके शिक्षा में सुधार की दिशा में कदम उठाए जाते हैं। इसके अंतर्गत निम्नलिखित कार्य किए जा सकते हैं, जैसे शैक्षिक प्रदर्शन की निगरानी करना, जिसमें छात्र, शिक्षक और स्कूलों के प्रदर्शन का मूल्यांकन किया जाता है। इसके साथ ही डेटा आधारित नीतिगत निर्णय लिए जा सकते हैं, जिसमें केंद्र शैक्षिक नीतियों के लिए डेटा बेस्ड हेल्प ले सकता है। साथ ही पाठ्यक्रम, शिक्षा के स्तर और परीक्षा परिणामों का विश्लेषण कर सकता है। इसके साथ ही शैक्षिक चुनौतियों और समस्याओं को पहचान कर उन्हें हल करने के उपाय भी सुझाता है। यह केंद्र भारत के विभिन्न राज्यों में लागू किया गया है, जैसे कि गुजरात में स्थापित command and control centre for schools, जो राज्य की शिक्षा व्यवस्था पर नजर रखता है। इसी क्रम में उत्तराखंड में भी एक vidya sameeksha kendra का निर्माण किया गया है, जो कि वहाँ राज्य सरकार द्वारा संचालित किया जा रहा है, जिसका उद्देश्य राज्य के शिक्षा तंत्र में सुधार लाना और शिक्षण प्रक्रिया में तकनीकी और डेटाबेस पर्सपेक्टिव्स को बढ़ावा देना है। यह केंद्र शिक्षा से जुड़े विभिन्न मानकों और कारकों का मूल्यांकन और विश्लेषण करता है ताकि शैक्षिक नीतियों और प्रथाओं को बेहतर बनाया जा सके। उत्तराखंड vidya sameeksha kendra जो है उसके कुछ प्रमुख कार्य हैं, जिसमें कि है शैक्षिक डेटा का संग्रह करना और उसको एनालाइज करना, राज्य के सभी स्कूलों से शैक्षिक प्रदर्शन, उपस्थिति, परीक्षा परिणाम और अन्य संबंधित आंकड़ों को एकत्रित किया जाता है और उनको एनालाइज किया जाता है। साथ ही शिक्षकों की दक्षता, छात्रों की प्रगति और स्कूलों की समग्र शैक्षिक स्थिति की निगरानी भी इस vidya sameeksha kendra से रखी जाती है। शैक्षिक चुनौतियां जो भी सामने आती हैं राज्य में, उनका विश्लेषण कर उनके समाधान के लिए नीतिगत सिफारिशें दी जाती हैं और उनको ग्राउंड लेवल पे इम्प्लीमेंट किया जाता है। इसके साथ ही डिजिटल उपकरणों का उपयोग करके शिक्षा प्रणाली को अधिक प्रभावी और पारदर्शी बनाए जाने की कोशिश की जाती है ताकि छात्रों की पढ़ाई में सुधार हो सके। उत्तराखंड में यह पहल विशेष रूप से ग्रामीण और दुर्गम क्षेत्र के छात्रों और स्कूलों के शैक्षिक प्रदर्शन को बेहतर बनाने पे फोकस्ड है। vidya sameeksha kendra के माध्यम से राज्य सरकार शिक्षा के हर स्तर पर सुधार लाने की दिशा में काम कर रही है। तो आशा करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से आप vidya sameeksha kendra के जो कार्य हैं, जो कि भारत सरकार शिक्षा मंत्रालय की एक पहल है, जो शुरू किया गया है vidya sameeksha kendra, इसके बारे में आप समझ पाए होंगे। और इसी क्रम में मिलेंगे हम एक दूसरे वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।